हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस ऑल इन वन चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे MSP और OROP से रिलेटेड जो है आज का जो बड़ा अपडेट है उसके बारे में बात करेंगे। MSP को लेके जो है रक्षा मंत्री ने अभी जो एक इम्पॉर्टेंट मीटिंग ली थी उसके ऊपर एक हम बात करेंगे कि अभी क्या इम्पोर्टेंट मीटिंग है। जैसा कि आप जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में तो अलग से चल ही रहा है, हाई कोर्ट में भी अलग से MSP और ORP पे चल रहा है, one rank one pension पे। अब एक बीच में एक और पहल की गई है और ये जो है वॉइस ऑफ ex-serviceman की तरफ से पहल की गई है और इसका मेन मुद्दा यही है कि किसी भी तरीके से, चाहे सुप्रीम कोर्ट से चाहे सरकार से बातचीत करके, जो भी लॉन्ग पेंडिंग डिमांड्स है उसको पूरा किया जाए। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं आज के इस इम्पॉर्टेंट अपडेट के बारे में, जो कि ex-serviceman का जो MSP जो काफ़ी टाइम से रुका हुआ है, OROP, उससे रिलेटेड अपडेट। दोस्तों, अगर चैनल पर पहली बार है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों, अप्रैल में एक बार फिर से मीटिंग की बात की गई है, तो अभी आप देख सकते हैं कि मोस्ट जो न्यूज़ है वो ऑलरेडी सोशल मीडिया पे आ जाती है और यही एक ऐसा मीडियम है जिसके थ्रू सबको इन्फॉर्मेशन पहुंचाई जा सकती है। दोस्तों देख सकते हैं ये वाला लेटेस्ट जो है ट्विटर पे आया हुआ है, माननीय रक्षा मंत्री भारत सरकार आदरणीय राजनाथ सिंह जी से पूर्व सैनिकों के राष्ट्रीय संयोजक के साथ पूर्व सैनिकों के कुछ मुद्दों के संबंध में मिलना हुआ। उन्होंने उनकी समस्याओं के हल का आश्वासन दिया। बहुत सिंपल सा लिखा है इसमें कि जो भी लॉन्ग पेंडिंग डिमांड्स थी उनको उन्होंने सॉल्व करने का बोला। आप ये देख सकते हैं, under my leadership defence minister government of India he assured them of solving their problems. ना सिर्फ यही बल्कि ये मीटिंग इतनी फ्रूटफुल थी कि इसको इसका जो एक फॉलोअप मीटिंग भी रखी गई है और उस फॉलोअप मीटिंग में एक बार फिर से जो है इन मुद्दों को डिस्कस किया जाएगा जो कि अप्रैल में होगा, और संभावना है कि अप्रैल में कुछ इसके ऊपर फैसला लिया जाएगा। तो दोस्तों ये था आज का इम्पोर्टेंट अपडेट। इसको आप सोशल मीडिया पे भी ज़रूर देखें जिससे कि आपको हमेशा सही जानकारी मिल सके। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.